आज हम जानेंगे Taiwan के income, GDP, geography, source of income और विश्व व्यापार के बारे में। हाल ही में चल रहे चाइना और Taiwan के मौखिक युद्ध के कारण Taiwan चर्चा का केंद्र बना हुआ है। Taiwan, जिसका ऑफिशियल नाम द रिपब्लिक ऑफ चाइना है, यह ईस्ट एशिया का एक छोटा सा देश है। यह चारों तरफ समुद्र से घिरा हुआ है। पूरब में पैसिफिक ओशियन और पश्चिम में चाइना सी और दक्षिण भाग में फिलीपींस ओशियन है। यह देश छत्तीस हज़ार एक सौ संतानवे किलोमीटर स्क्वायर एरिया में फैला हुआ है। यहाँ की पॉपुलेशन लगभग ढाई करोड़ है और यहाँ का करेंसी न्यू Taiwan डॉलर है। यहाँ की GDP लगभग 700 यूएसडी बिलियन है, यानी यूएस डॉलर। Taiwan की कैपिटल ताइपाई सिटी है। और इसके सोर्स ऑफ इनकम की बात की जाए तो लगभग 40 प्रतिशत इंडस्ट्रियल, जिसमें इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स और पेट्रोकेमिकल सबसे ज़्यादा है, और एग्रीकल्चर से लगभग दो प्रतिशत है और बाकी सब अदर परसेंटेज में आते हैं। नेचुरल रिसोर्स की बात की जाए तो Taiwan लगभग 98 परसेंट नेचुरल रिसोर्सेज इंपोर्ट करता है। नेचुरल रिसोर्सेज जैसे कि coal, iron ore, copper alloy और सभी प्रकार के नेचुरल रिसोर्सेज। ज़्यादातर इसका व्यापार ऑस्ट्रेलिया के साथ होता है। चाइना की वन चाइना पॉलिसी के कारण कोई भी देश इसे एक संपूर्ण देश की मान्यता नहीं देता है। चाइना किसी भी देश से व्यापार करने से पहले वन चाइना पॉलिसी पे हस्ताक्षर करवाता है, जिसमें कि यह लिखा गया है कि Taiwan कोई अलग देश नहीं, बल्कि वह पीपुल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना का एक बिछड़ा राज्य है, जो घरेलू कारणों से अभी अलग है। वहीं Taiwan अपने आप को एक संयुक्त राष्ट्र अलग देश घोषित करता है। Taiwan एक अलग देश कैसे बना, चलते हैं इसके इतिहास में। हिस्ट्री में अठारह सौ चौरानवे में जब जापान ने चीन पर हमला किया तो चीन को तीन टुकड़ों में तोड़ दिया, जिसमें कि कोरिया और Taiwan अलग देश बने। यह युद्ध चाइना हार गया और इस युद्ध को फर्स्ट चाइनो वार के नाम से भी जाना जाता है। उस समय चाइना में किंग शासनकाल था। सन 1925 के बाद चाइना में दो पार्टियां बनी, नेशनलिस्ट जो जनता के समर्थन में थी और लोकतांत्रिक सोच वाली थी, और दूसरी कम्युनिस्ट जो तानाशाही राजशाही प्रकार की थी और लोकतंत्र और चुनाव के खिलाफ थी। इन दो पार्टियों के अलग मत के कारण चाइना में 1927 से 1950 तक गृह युद्ध चला। नेशनलिस्ट पार्टी के समर्थक और लोकतांत्रिक सोच रखने वाले लोग कम्युनिस्ट पार्टी के अत्याचार के कारण चाइना के पूर्वी भाग में जो टापू था वहां पर जाकर बसे, जिसको उन लोगों ने रिपब्लिक ऑफ चाइना का नाम दिया, जो आज Taiwan के नाम से जाना जाता है। वहीं कम्युनिस्ट पार्टी के लोगों ने अपने देश का नाम पीपुल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना रखा और Taiwan को चीन का हिस्सा बताते हुए एक बिछड़ा हुआ राज्य मानते हैं। और वहीं Taiwan यह कहता है कि कम्युनिस्ट सोच के कारण पीपुल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना हमारा एक बिछड़ा हुआ भाग्य है जो आने वाले समय में हमारा हो जाएगा। अर्थात दोनों ही देश एक दूसरे को अपना भाग मानते हैं। दोनों ही देशों की यही सोच आज दोनों ही देशों के बीच वार का कारण बना हुआ है। स्टडी पॉइंट ऑफ व्यू से ये था चाइना और Taiwan के बीच जानने वाली जानकारियाँ। वर्तमान समय में चाइना और अमेरिका इकोनॉमिक वार कर रहे हैं और वहीं अमेरिका Taiwan के साथ अपने अच्छे संबंध दिखाते हुए चीन को उग्र कर रहा है, जबकि चीन Taiwan को अपना एक हिस्सा मानता है। चीन के सरकार के साथ साथ वहां की जनता भी Taiwan को अपना एक राज्य मानती है और अमेरिका का उसके साथ संबंध चीन को दो टुकड़ों में तोड़ने का कारण मान रही है। अब हम आगे देखेंगे कि यह मौखिक वार आगे जाता है या यहीं तक रह जाता है। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहें, स्वस्थ रहें और सुरक्षित रहें। धन्यवाद।